हाई गाईज विलकोम और और कम बाग टू माई चैनल में हूं सुना और आज मैं आप लोगों के साथ यह मेकप लुक से आखने वाली हूँ अलड़ी आप देख रहे हो थोड़ा गृनीज दिख रहा है थोड़ा मरून तो दिखी रहा है क्या गया है कि मरून सेर्ट को टोटल में देने के लिए वर खाला कि मेरा फेला editing है मोबाईल में मुझे उतना आती नहीं है मोबाईल में editing करना कैसा बना है comment section में बताइए जैसा और यह all about makeup look है कर बाचो स्पेसाल है और यह जो सिंदूर में लगाई हूं यह लिफ्टिक से रुटिक क्रेट की हों किन्पी मेरे घर में बिल्कुल भी पर्मिशन नहीं है साथी से पहले सिंदूर लगाना मांग भरना तो यह मैं लिफ्टिक से ही क्रेट करती हूं थोड़ा सा लेकिन यह अलबहुत मेकप लोग ह है बहुत ही एलिएन मेकप लोग प्रेट किया गया है आपके लिए करवा चोथ के लिए बैसे तो आप लोगों का फास्टिंग रहेगा उस दिन जो लोग भी करेंगे हैवी लुक करना उतना पॉसिबल नहीं है इसलिए बहुत ही लाइट वेट है सिद्धिक रहा है लेकिन दो चलिए शुरू करते हैं आज का मेक-ब लुक पहले में अपनी सकीन को प्रेप कर लेती हूं पहले में अपनी स्केन में मिष्ट अपलाई कि का मिरा ज्रस्कीन है वह हाईट्रेट होगा ना आपका स्कीन तब आप ये वारिस हो रहा है वाहर तो थोड़ा धुदावानस ह मैंने चाहितरों पाएगा तो उपनी पॉपल का अच्छे से इंपनी की हुआ अच्छे की हुआ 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 की और एक जस्कीन पाइपल की अपनी में कीन के मिकाल है उससे अच्छे से पाइब कर दिए। अगर आपका जो मेकप रूख है वह अच्छा नहीं दिखेगा तो इसलिए में हमेसा बोथ हूँ आइबो सेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आइबो सेट करना सीफ लिजिए और ब्राउन सेट के साथ ही सेट कीजिएगा आइबो फिल कीजिएगा टाके वह नेचुर यह अपे अपनी आई लिड में अच्छे से अपनी आई लिड को ब्लेंट कर दे रही हूँ ताके आई लेड का जो स्पेस है उसको अच्छे से से शेट करना बहुत ज़रूरी अगर आप अगर आपकी पिग्मेंट इसलिए आपको आई में अच्छा नहीं लगेगा जहां जहां पर कलरेक्टर अपलाई की थी वहां वहां पर में थोड़ा सा हाइलेटर मिक्स कर रहे हूं फाउंडिशन के साथ ताकि मुझे डूई मेकप लुक मुझे मिल जाए और उसको अच्छे से ब्लेंड करना बहुत ज़रूरी है लाश मेकप ट्विट्रल में भी में ब अंब बहुत जादा जरूरी है और आपका जो फाउंडेशन होगा थोड़ा सा रनी कंसिस्टेंसी में होना चाहिए मेंद की विम्यातके बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए अगर आप दूई मेकप लूप लूप ब्येट करते हो तो अगर आप मीर हाँए जो फाउंडेशन में आपको ब्लेंड करना है ताकि आपका नेक अरिया अलग ना बिख्या आपकी स्किन से ठीके जी ताकि वो प्याच लाइन ना आ जाए उसके बाद वारी आती है अधिक प्रेंग यहाँ पर मैं एक्सट्रा कंसिलिंग अपलाई नहीं करें रहे हुँ पौहेट ब्रिज अप्लाई करते हो तो आपकी बेस खराप हो जाएगा बेस में जान ही नहीं रहेगा ठीके उसके बाद में यहाँ ब्लस अपलाई करें हूं बहुत थी लाइक ब्लस लोगों आपना थेयल रख़ेंगे जरूर उसके बाद अगर सहाथ हबłगे तो आप लोगों को ठीक अधर को ऩीसरी को хот वाच्वाचोड का कठिन वरत होता है आधा बहुत ही भवर होता हैandan भाइब कठा में तो बहुत द्पर थाइम लगता है इसकर थोड़ा सा लोसकाइम लियetic जूड़ा ली कर दिने अफ्लाइक करती हैं उसके बारी आती है ट्रमिक्ण वे कि हमारी आई मेकप का पहला स्टेप होता है उसको अच्छे से ब्लेंड करना बहुत जड़ा ज़रूरी है कि ड्रामाटिक लूक आना ज़रूरी है और आपको हेवी भी नहीं लगनी चाहिए ठीके जी ट्रांजिक्शन सेड उसके बाद में यहां पर अप्लाई कर रही हूं थ दो इसको उसे से बिलेंड करना है ब्लेंड करने के बाद में यहां पर अप्लाई कर रही हूं मरुण सेड जो होताँ बहुत वीवीनेड कंबनेसे क्대液ूरी है अपनी अपलाई कि ऐसरे मैकसिमुम मैकप में यूज में करती हूं यह समत्म्कूर मारून वाला स्ट स्कुरिक आपने क्रीस में एक्दम छांड के तरह आपने क्रीस में बलैंड करें हुँ आपर घ्रीजर संप्रने करें ईसके आपने बात पर को हर Whenever पेस और तरह कर आपमें आपने करिक नहीं Fey क्रीज लाइन में आपको मरून सेट ब्लेंड किये होंगे न तो उसको छोड़ देना है बाकी क्रीज लाइन के नीचे जो आइलेड है उसमें यहां पर पुरी तरह बटल प्रीन के सेट फिल करती हूं बहुत ही ब्यूटिफुल सेट है अलाकि मैं यह सेट पहली बारी उसके बाद में थोड़ा सा गोल्डेन सिम्री सेट अप्लाई कर रहे हूं अपनी आइलेड में अपनी फिंगर टिप्स के हेल्प से क्योंकि यहां पर आपको ज्यादा ब्रस यूज़ करने की ज़रूत नहीं है और देखें मैं बिल्कुल भी क अब पर फिस नहीं की हूँ जो आपको हेवी लगे उसके बाद में थोड़ा सा हार्स लाइन को इन्वीजिबूल कर रहे हूं हमेंसा बोली हूं हार्स लाइन अगर दिख गया ना मेरी जान तो अच्छा नहीं लगेगा उसके बाद में गोल्ड्रेन आम ट्रांस्परेंट गलीटर को मिक्सब कर रहे हूं आपनी ऐलेज में पूरी तरह फिक्स करोंगी बैसे यह जो ट्रेलीटर है यह सीलर के हैश सेंचे है ना उसके हिल्फ और यह बहुत ही लाइट होता है ग्लीटर सी दिखता है है वी लेकिन होता नहीं है अगर आप लीटर के थोड़ा साभी तो आपकी जो आई मेकप वह अलगी लेवल में चला जाएगा तुटेली इसलिए मेरा जो आई मेकप में पहले बाद बोली थी थोड़ा दिनीस लगता है थोड़ा गोल्डेन लगता है और दीटर तो मेरे जन्मों-जन्मों का साथी है मैं उसे छोड़ी नहीं सकती हूं आप लाइनिंग क्रेट करना भी बहुत आसान होता है वस थोड़ा सा आपको थोड़ा से ध्यान देना है और थोड़ा सा प्रटिस करोगे ना हो जाएगा ठीक है उसके बाद मैं इनर करनल को भी थोड़ा सा विंग दे रही हूं और एक दम जो क्याटाई लूका है वैसे उसी त अजिए उसके बारी आती है मस्करा मस्करा में अपर लास लाइन या और लोई लास लाइन को अच्छा है अच्छा लगता है तो आप जरूर अप्लाइ कर लिजगा बहुत अच्छा लगेगा लेकिन क्या है ना यह फॉर्स लैसे सगर आप अपलाए करता हो तो थोड़ा सा आई मेकब तो हेवी लगता है इसके बात में यहां पर पूरी इंट्राफेस में हाईलाइटिंग करें हूं चिप बोन ब्रीज अप्टो नोज फो हेड अपर लिफ स्चीन इस सारी रियस को आपको अच्छे से हाईलाइटिंग करना है आई के इनर करनर आपको यह मेरी लिफ्टिक की लिफ्ट लैनर अप्लाइब करके लिफ्ट की अप्लाइब कीजेगा ताकि आपका जो लिफ्टिक है वो बहुत ही अच्छे से शेफ ली रहे मतलब एक दम निट अंक्लीन लगे ठीक है जी लिफ्ट लैनर कभी स्कित मत कीजिएगा उसके बाद में लाकमी का मैजन्टा मैजिक लिफ्टिक अप्लाइब करें हूं बहुत ही प्यारा सा सेड़ है इनर कंडर में सेट की हूं इसलिए ब्राव बॉन्स को सिफ हाइलाइट करती हूं और याप देख चुके हैं यह है मेरा फाइनल लुक और सच बोलू तो मुझे यह लुक बहु और यह लोग तो बोलेंगे ही बहुत प्यारा लुक आया है लेकिन भी बोलना चाहिए कि हां यह अच्छा में पैसंद आया वो तब जाके बात बनती है लाइक किजिएगा सेयार कीजिएगा अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज डू से आज मैं मोबाइल में एडिट कर रही हूं मुझे नहीं पता कैसा लगेगा आप लोगों को अगर कहीं पर भी गलती हो गया है तो प्लीज मुझे माफ कर दीजेगा कि मुझे मोबाइल में एडिट करना नहीं आती है और यह क्या होता है हां और एक बात है कि हम लोगों को योट्वर्स के बारे मैं वोल रहों तो लुगों को अच्छा ही लगे मिजokime है विछी किस्तों न वह देगा है यह मेक अच्छा मुश्चा लख रहे यह वाफ करताए इस्तुट हुआ का यह हमारी काम का, हमारे effort का, कोई भी भ्हाली नहीं है अगर आप like नहीं करोगे, comment नहीं करोगे subscribe नहीं करोगे, channel grow नहीं होगा, तो फिर जो हमारा effort होता है, वो सब बेकार हो जाएगा, इसलिए please do subscribe hit a like, so your love क्योंकि, क्या बोलू, आज आज मुझे मैं खुद comfortable नहीं हूँ, मुझे नहीं पताज क्या होने वाला है इस वीडियो के साथ, कितने लोग देखेंगे, कितने लोग पसंद करेंगे, फिर भी प्लीज लाइक किजिएगा, share किजिएगा and subscribe my channel, thank you so much for watching, मिल दियू next makeup tutorial में, तक तक, bye-bye, take care, love you all.